Hello everyone and welcome back to my channel exploring Delhi with Aadya. तो मैं आद्या हाजिर हूँ इस वीक के इंद्रलोक मार्केट का लेटेस्ट कलेक्शन लेकर। तो आज से हम श्री गणेश कर रहे हैं इंद्रलोक मार्केट की सीरीज़ का। अगले आने वाले पार्ट्स में मैं साथ में ही एक लोकेशन मैप का छोटा सा क्लिप आपके साथ शेयर करूँगी और बताऊँगी कि मैं एग्जैक्टली इंद्रलोक मार्केट में कौन सा वाला एरिया दिखा रही हूँ, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर न्यू हैं जो नहीं जानते इस मार्केट के बारे में। फ़िलहाल आज मैं वो लोकेशन मैप नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि इसका रास्ता बिल्कुल सिंपल है। इंद्रलोक मार्केट का जो मेट्रो स्टेशन है उसका गेट नंबर फाइव एग्जिट वाला, उसके बाहर मतलब इंद्रलोक मेट्रो स्टेशन के नीचे जो पटरी मार्केट लगता है उस पर कुछ बेस्ट शॉप्स मैं आपको दिखा रही हूँ। तो एक एक करके ये सारी चीज़ें जो आप देख रहे हो वो आपको मैं दिखाऊंगी इस वीडियो में विद प्राइस। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मार्केट में आने से पहले लोकेशन वीडियोस मेरे देख लेना, नहीं पता तो कमेंट कर देना, मैं आपको लिंक भेज दूंगी। और मार्केट में हमेशा अपने पर्स का, अपने बिलोंगिंग्स का ध्यान रखना, चाहे आप इंद्रलोक मार्केट आओ या कहीं पर भी जाओ, ठीक है। एंड अगली बार जब आप इंद्रलोक मार्केट में आओगे तो आप ज़रूर स्वेटर पहन कर आओगे मॉर्निंग की ठंड की वजह से, लेकिन जब आप यहाँ से बाहर निकलोगे तो आप त्राहिमाम त्राहिमाम करोगे क्योंकि भीड़ की वजह से बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ जाती है मार्केट में। आज बहुत मेरी बुरी हालत हो गई थी। चलो फिर भी वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।
तो फ़िलहाल मैं हूँ इंद्रलोक मेट्रो स्टेशन के नीचे गेट नंबर फाइव के एग्जिट डोर के पास। गेट नंबर वन ओपन रहता है, गेट नंबर फाइव बंद रहता है, वहाँ से कोई भी आवाजाही नहीं है। यहाँ पर एक दीदी ने बैग्स लगाए हुए थे सेल में टू फिफ्टी रुपीज़ में। इसमें मोस्टली आपको स्लिंग्स और कैजुअल बैग्स मिल जाएंगे। इसके साथ में बच्चों के स्कूल के बैग हैं जिसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी क्योंकि ये पटरी है और पटरी पर इस तरीके के बैग्स मिलना काफ़ी रेयर होता है। अगर आप ये ऑनलाइन भी चेक करोगे तो 500 प्लस की रेंज में है, लेकिन यहाँ भैया के पास तीन रेंज है, डेढ़ सौ, दो सौ और ढाई सौ। तो फ़िलहाल जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये टू फिफ्टी रुपीज़ वाली रेंज है और इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इनकी क्वालिटी इनकी चेन से पता चल रही है, इनकी स्टिचिंग से पता चल रही है। और ये बॉयज़ के लिए है, बेंटन वाला, ही मैन वाला, ये इस तरीके से मिल जाएगा। इसकी चेन देखिए आप, अच्छी क्वालिटी की है। और ये जो इसका स्ट्रैप है ये भी पैडेड है, इससे बैग का वेट जो है वो ज़्यादा नहीं लगता। तो ये भैया का कॉन्टैक्ट नंबर है। और इनके ऑपोजिट में ही यहाँ पर एक और दीदी जी ने शूज़ लगाए हुए थे, इनमें भी तीन अलग-अलग रेंज है। तो अभी आप जो स्क्रीन में देख रहे हो ये वन फिफ्टी रुपीज़ वाले हैं और इसमें कुछ तो हैं जो न्यू ही लग रहे थे और कुछ हैं जो वन टाइम यूज़ लग रहे थे। फिर भी अगर आप डेली वेयर में पहनना चाहते हो, मार्केट जाने के लिए शूज़ होने चाहिए, वॉक करने के लिए शूज़ होने चाहिए, तो आप इस तरीके के ज़रूर ले सकते हो। अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये वाले हंड्रेड रुपीज़ में हैं।
इसमें मोस्टली आपको फ्लैट स्लीपर्स मिल जाएंगी, बेलीज मिल जाएंगी। ये सारा हंड्रेड है घर में पहनने के लिए, नॉट अ बैड थिंग। और पीछे अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये टू हंड्रेड है। ये शूज़ भी थोड़े से मुझे यूज़ लगे, लेकिन फिर भी काफ़ी खस्ता हालत नहीं है, ठीक है। ये वाले देखो बिल्कुल फ्रेश हैं, ये टू हंड्रेड रुपीज़ के हैं। तो बिल्कुल मिक्स है इसमें सब कुछ, लेकिन इनके पास जो ये बूट्स मिल रहे हैं काफ़ी अच्छे हैं। ये सैंडल आप देख रहे हो बहुत ही ज़्यादा फ्रेश है टू हंड्रेड रुपीज़ में। ये बूट्स भी आप देख रहे हो काफ़ी अच्छे हैं। अंदर से कहीं कहीं इनका जो लेदर है वो ख़राब है, बहुत ही माइनर, मैं आपको दिखाती हूँ। ये बाहर से इसके लुक देखो कितने अच्छे हैं, अंदर से बस इतना सा ख़राब है और इसकी ज़िप भी परफेक्ट है। तो ये टू हंड्रेड रुपीज़ में है। और ये वाली जो शॉप है बिल्कुल फैज़ल भैया के बगल में लगाती है, छोटी सी बेबी। तो ये है फैज़ल भैया के लहंगों की शॉप, जो कि आपको गेट नंबर फाइव जो है इंद्रलोक एग्जिट का, उसके बिल्कुल पास में मिलेगी। तो अब मैं आपको इनके लहंगे दिखाना शुरू करती हूँ। इससे पहले मैं बता दूं कि फैज़ल भैया संडे को सदर बाज़ार में भी लगाते हैं और थर्सडे को इंद्रलोक मार्केट में। तो ये सारे मोस्टली डिज़ाइंस मैं आपको दिखा चुकी हूँ, बट हो सकता है कुछ लोगों ने सदर के वीडियोस में मेरे नहीं देखा है। तो इनके पास जो स्टार्टिंग है वो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ से हो जाती है और मैक्सिमम आपको चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार तक के लहंगे मिल जाएंगे। तो ये अभी जो आप देख रहे हो twenty five hundred, twenty two hundred ऐसे में है। ये वाला ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है, कंट्रास्ट दुपट्टे के साथ में, सिल्क का lehenga है और इसमें तीन चार शेड और अलग आते हैं। इनका जो शॉप है ना उसमें थोड़ा सा अंधेरा सा लगता है क्योंकि पुल के नीचे है बिल्कुल, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा अंधेरा लगता है। अब आप जो देख रहे हैं ये ब्राइडल lehenga है, रेशम धागे की एम्ब्रॉयडरी है इसमें और इसका fabric है माइक्रो वेलवेट। प्राइसिंग है इसकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। फैज़ल भैया आपको कुरियर भी कर सकते हैं एक lehenga, तो आपको अगर कोई lehenga पसंद है तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेके भैया को व्हाट्सएप कर देना। ये है स्टार्टिंग रेंज बिल्कुल ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ में। इनके पास एट फिफ्टी में भी lehenga मिलता है, जैसा आपका बजट है आप उन्हें अप्रोच कर लीजिएगा। अब जो मैं दिखा रही हूँ ये फॉइल वर्क है, नीचे अठारह इंच का कैन कैन है, नेट का lehenga है, पेस्टल शेड में एटीन हंड्रेड रुपीज़ का। इसके बाद एक और भैया ने lehenga दिखाया है, देखने में ये ब्राइडल लग रहा है बट वैसे गर्लिश ही है। और ये है रॉ सिल्क fabric पर, इसकी प्राइसिंग भैया ने एटीन हंड्रेड रुपीज़ बताई है। इंदरलोक में ये मोस्टली लो रेट वाले लहंगे ही लाते हैं। इनकी शॉप पर आप जाओगे जो सदर फिल्मिस्तान के पास है, वहाँ पर आपको हैवी रेंज के शोरूम वाले लहंगे भी मिल जाएंगे।
बट वो सारी क्वालिटी और क्वांटिटी यहाँ पर लाना पॉसिबल नहीं है। अब जो आप देख रहे हैं फिरोज़ी कलर का, this is also for eighteen hundred rupees. ये भी सिल्क fabric पर है और कंट्रास्ट में इसका दुपट्टा आएगा। एंड हर डिज़ाइन में आपको तीन से चार कलर मिलेंगे। आपको पेस्टल शेड चाहिए वो भी मिल जाएगा, डार्क कलर भी मिल जाएंगे। अब जो आप देख रहे हो ये वाइन कलर का है और इसके साथ में कंट्रास्ट का पीच कलर का दुपट्टा आता है। प्राइसिंग है इसकी एटीन हंड्रेड रुपीज़। तो भैया के पास ये सारा कलेक्शन आपको मिल जाएगा। आप चाहे तो कुरियर करा लो, चाहे तो आप फिल्मिस्तान सदर बाज़ार वाली इनकी शॉप पर चले जाओ, और नहीं तो संडे को सदर पटरी पर आ जाइएगा, वहाँ पर भी ये भैया शॉप लगाते हैं। अब ये जो आप देख रहे हो ये भी जॉर्जेट fabric पर है, बहुत ही प्यारी कंट्रास्ट में पीच कलर की इस पर एम्ब्रॉयडरी है और इसका प्राइस है ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़। इसके बाद फाइनली भैया ने एक सीक्वेंस वाला lehenga दिखाया था और इसमें भी I am telling you three four colours और आपको मिल जाएंगे और इसकी प्राइसिंग है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो अब मैं आपको दे रही हूँ ये फैज़ल भैया का कार्ड, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ के ही मार्केट का दर्शन आज थोड़ा सा करा रही हूँ। एज़ I told you यहाँ पे न्यू ओल्ड सब कुछ मिक्स मिलता है। कुछ चीज़ें वाकई अच्छी हैं और कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हैं। तो सुबह यहाँ मैं पहुँची थी नौ बजे, इसलिए यहाँ पर मुझे धक्का नहीं लग रहा है और ना मुक्का लग रहा है। यहाँ पर एक भैया कुर्ती प्लाजो का सेट सेल कर रहे हैं कॉटन का थ्री हंड्रेड रुपीज़ में, दुपट्टा इसके साथ नहीं है। और ये बिल्कुल गेट नंबर फाइव के एग्जिट गेट के सामने ही शॉप लगाई हुई है, देखो। और ये ट्वेंटी किस बात पर नाच रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा। नीचे जितना भी प्लास्टिक का सामान आप देख रहे हो ये ट्वेंटी रुपीज़ का है। इसके बगल में जेगिंग्स मिल रही हैं आपको गर्ल्स की वन फिफ्टी रुपीज़ में। छोटे साइज़ बड़े साइज़ सारे मिल जाएंगे। और यही भैया दुपट्टे भी सेल कर रहे हैं, इसमें नेट भी है, जॉर्जेट भी है, शिफॉन भी है। तो फिफ्टी रुपीज़ और हंड्रेड रुपीज़ दो प्राइस रेंज है। तो ये सारा मोस्टली यहाँ पे छाटो छाटो वाला सिस्टम चलता है, जो कि पहले आओ पहले पाओ पर बेस्ड होता है। और यहाँ पर एक सलमान भाई जैसे दिखने वाले भाई आपको मिलेंगे, बिल्कुल वैसा ही अपीयरेंस है भैया का। ये यहाँ पर सेल कर रहे हैं बहुत ही अच्छे fabric और इसमें हर तरीके का fabric है। इसमें चंदेरी, ब्रोकेट, बनारसी इस तरीके के fabric मिल जाएंगे। सभी का सेम प्राइस है सिक्सटी रुपीज़ मीटर। अभी it's not necessary कि अगली बार भी भैया यही वाला fabric लाएं, कुछ भी ला सकते हैं। तो ये देख रहे हो आप पीछे एग्जिट गेट है, गेट नंबर फाइव। यहाँ से एग्जिट नहीं करना है आपको, ये बस एक मैं पोजीशन बता रही हूँ। और इसी रोड पर आपको मिलेंगे एक बैग्स वाले भैया, इनका बैग क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल ब्रांडेड लुक वाला है।
For example this beautiful bag, मुझे ब्राइडल पर्स ज़्यादा लग रहा है, एट फिफ्टी रुपीज़ इसकी प्राइसिंग है। आपको इनके पास पाँच सौ पचास रुपये मिनिमम और आठ सौ पचास रुपये मैक्सिमम में बैग्स मिलेंगे। ये गोल्डन ब्यूटी जो आप देख रहे हो ये मात्र पाँच सौ पचास रुपये की है। जिसको भी गिफ्ट कर दोगे उसका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। पीछे आप इनके पास ये देख रहे हो आधा किलो पनीर जैसा ये जो स्लिंग है ये फोर फिफ्टी रुपीज़ का है। इसमें आपको दो तीन शेड्स मिल जाएंगे। और ये सोया हुआ बालू साढ़े तीन सौ रुपये का है। इसके नीचे की बॉडी नहीं है इनके पास, सिर्फ हेड है। थ्री फिफ्टी रुपीज़ का हेड में आपको स्लिंग मिलेगा। पीछे ट्रांजी सा एक बैग है पाउच के साथ में। ये एक स्लिंग टाइप का बैग है फाइव फिफ्टी रुपीज़ में। आप इसे वेस्टर्न स्टाइल में भी ले सकते हो। और ये सब खाली मिलेंगे, सामान इसमें आपको अपने आप ही फिल करना है। तो ये भैया इनकी अभी मैं आपको लोकेशन बताती हूँ एग्जैक्टली। ये इनका कॉन्टैक्ट नंबर है। ओनली Thursday को मिलेंगे यहाँ पे। इनकी जो शॉप है वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के ऑफिस के ऑपोजिट में लगती है। अभी जो मैंने आपको इंद्रलोक का गेट नंबर फाइव दिखाया, उसी रोड पर आगे चलोगे तो ये एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का ऑफिस है, बिल्कुल उसके सामने ब्रांडेड वाले पर्स के भैया हैं। और ये है वन मिनट साड़ी। तो अभी जो स्क्रीन पे देख रहे हो ट्वेल्व हंड्रेड की है, बड़ी गर्ल्स की, ब्लाउज़ के साथ में स्टिच ब्लाउज़ मिलेगा आपको। छोटी गर्ल्स की जो है वो साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ, तीन रेट्स में है। तो इंद्रलोक का गेट नंबर फाइव है एग्जिट वाला। और यहाँ पर आप नज़र डालोगे तो ये एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का ऑफिस है इसी सड़क पर, जिसके सामने छोले भटूरे की दुकान लगती है, वो भी खा लेना। वहीं पे ब्रांडेड बैग वाले भैया भी हैं। और ये बिल्कुल ऑफिस के आगे देखो वन मिनट साड़ी है रेडी टू वेयर वाली, ठीक है। अब एक और साड़ी की शॉप है इसी रोड पर, और ये सभी फ्रेश है, मैं इसीलिए आपको दिखा रही हूँ। छाँटो छाँटो वाला सिस्टम तो आपको अपने आप ही मिल जाता है। तो इनके पास ये जो अभी दिखा रही हूँ मैं, ये टू फिफ्टी रुपीज़ की साड़ियाँ हैं। ये सभी फ्रेश हैं। और एक आंटी इनसे लेके गई थी तो वो चेंज भी कराने आई थी। इसका मतलब है कि अगर आपको वो चेंज कराना हो तो उसका भी स्कोप है। पीछे जो आप देख रहे हो थ्री फिफ्टी रुपीज़ की हैं। और इसमें मोस्टली मैंने विचित्रा सिल्क वाली साड़ीज़ देखी हैं, but as per the price चीज़ अच्छी है, ठीक है। तो पीछे फिर से मैं आपको दिखा रही हूँ, वो देखो रेडी टू वेयर वाली साड़ीज़ हैं। और यहाँ पर ये वाले अंकल की साड़ी है, थ्री फिफ्टी, टू फिफ्टी दो प्राइस हैं। इनके बगल में भैया सूट्स लगाते हैं जिनकी प्राइसिंग है मात्र तीन सौ पचास रुपये। और इनके पास आपको कॉटन, ग्लेस कॉटन का fabric मिलेगा। तो आपको जो भी पसंद आए आप उसे ओपन ज़रूर करवाइएगा, चाहे lehenga हो, चाहे साड़ी हो, चाहे सूट हो। फाइनल पेमेंट करने से पहले हमेशा आपको चेक करना है उस पीस को, ठीक है। ये भैया भी इसी सीधी रोड पर आपको मिलेंगे।
और इन्होंने कुछ सूट डिस्प्ले में पीछे लगाए हुए हैं, इनकी भी सेम प्राइसिंग है थ्री फिफ्टी रुपीज़। और ये जो वॉल है जिस पर सूट टंगे हुए हैं ये एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के ऑफिस की है, तो उसको आप एक पॉइंट मान सकते हो इस मार्केट में आने के लिए। और इससे आगे आप बढ़ोगे तो यहाँ पर सुहेल भैया हैं जो कि अपने lehenga का शॉप लगाते हैं और इनके पास इस बार मैं जल्दी पहुँच गई थी, शॉप लग चुकी थी, भीड़ थोड़ी सी कम थी, बाद में पैर रखने की जगह नहीं होती। तो एक एक करके देखना शुरू करते हैं। प्राइजेस फ्लैश हो ही रहे हैं। ये ब्यूटीफुल lehenga है 1850 का। हर लहंगे में चार से पाँच कलर आपको मिलेंगे और इनसे भी आप कुरियर करवा सकते हो। भैया का कार्ड मैं अभी दूंगी इस क्लिप के बाद में। दो नंबर मेंशन है, दोनों पर एक एक करके ट्राई कर लेना अगर रिस्पांस ना मिले तो। ये ब्राइडल वाला है, मोर वाला, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। और ये बहुत अच्छा लगा मुझे, शनील का lehenga है ये, पंद्रह सौ रुपये का है सिर्फ, और इस पर सिरोस्की का काम है, काफ़ी प्यारा। ये अब जो आप देख रहे हो रॉ सिल्क का lehenga है, लाइट लेमन कलर का, और इस पर बिल्कुल ना दिखने के बराबर सीक्वेंस लगे हुए हैं। Very very standard and sophisticated. Light lemon colour का lehenga है ये, और ये इसके दुपट्टे का बॉर्डर है, मैचिंग कलर का दुपट्टा मिलेगा। इसमें भी आपको अलग कलर्स वगैरह मिल जाएंगे। तो सीक्वेंस आप इसका देख रहे हो लगे हुए हैं, बट आपको बिल्कुल नज़र नहीं आएंगे। बहुत ही प्यारा lehenga है। अब इसके ऊपर एक डार्क कलर का वाइन कलर का lehenga है ब्राइडल की कलेक्शन में। इसकी प्राइसिंग है थ्री थाउजेंड रुपीज़। और इसमें भी आपको अंदर can can proper लगा मिलता है। पीच कलर का इसका दुपट्टा आएगा। अब एक और सेम कलर में डिज़ाइन देखो आप, ये एटीन फिफ्टी रुपीज़ का है और ये भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। कोई नहीं कह सकता कि ये अठारह सौ पचास का lehenga है। आप जब वेयर करके स्टिच करके पहनोगे ना तो ये सच में पाँच हज़ार दस हज़ार वाली लुक देने वाला है। ठीक है, इसके बाद भैया ने एक और ब्यूटीफुल lehenga दिखाया। ये सिल्क fabric में है और इसका जो मेन अट्रैक्शन है वो इसका बॉर्डर है। ये प्रिंट आपने देखा होगा, सब्यसाची वाला प्रिंट है, आजकल fabric पर भी काफ़ी ज़्यादा आ रहा है मल्टी कलर का। तो इसकी प्राइसिंग है ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़। और जब तक ये लहंगे स्टॉक में रहते हैं अच्छी क्वांटिटी में तो इनके प्राइजेस हाई रहते हैं, और जब भैया के पास पाँच छः पीसेस रह जाते हैं तो वो उनके प्राइजेस लो कर देते हैं। इसके बाद आप जो देख रहे हो ये शीशे वाला lehenga है पेस्टल शेड में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का। और जैसा जैसा प्राइस होगा उसी के अकॉर्डिंग उसका can can भी होगा। ठीक है, अब जो आप देख रहे हो ये ग्रे कलर का है बाईस सौ पचास रुपये में। ये तीनों ही लहंगे ग्रे शेड में हैं, लेकिन इनका डिज़ाइन अलग-अलग है। ये बाईस सौ पचास रुपये का lehenga है और इसमें भी आपको अच्छी खासी can can मिलेगी। इसका फ्लेयर भी बहुत अच्छा है। ये इसका ब्लाउज़ आएगा।
अब ये आप देख रहे हो डिज़ाइनिंग आपको सेम लग रही होगी, बट इसका जो बॉर्डर है वो अलग है। 18 इंच का can can है इसमें, 2250 इसकी प्राइसिंग है और इसका जो बॉर्डर है वो कटवर्क का है। ये इसका दुपट्टा आएगा। तो अगर आपको भैया से इनमें से कोई lehenga पसंद आता है तो आप इंडिया में कहीं भी कुरियर करवा सकते हो। कुरियर चार्जेस एक्स्ट्रा होंगे, बाकी जो प्राइजेस मैं बता रही हूँ वो सेम रहते हैं। अब जो आप देख रहे हो ये सिल्क का है, ये पच्चीस सौ रुपये का lehenga है। इसमें येलो शेड मैंने आपको सदर बाज़ार में दिखाया था, अल्टीमेट बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर भी था भैया के पास वो। तो गर्लिश लहंगों की, ब्राइडल लहंगों की बहुत अच्छी खासी रेंज है भैया के पास, आप ले सकते हो। ये भी बाईस सौ पचास का है। ये देखो इसमें एक और कलर है, ऑरेंजिश शेड है इसका, एटीन फिफ्टी रुपीज़ में हैवी सीक्वेंस का lehenga और इसका दुपट्टा भी बहुत प्यारा लग रहा था। ऑफ क्रीम कलर का है और इसके चारों तरफ ये बॉर्डर मिलेगा आपको। एक और ये ब्राइडल का lehenga है पच्चीस सौ रुपये में। अब मैं हर एक का दुपट्टा ब्लाउज़ नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि टाइम कम होता है। अगर मैं यही करती रहूँगी तो फिर इंद्रलोक का पूरा मार्केट नहीं कवर कवर कर पाऊँगी। तो ये है पैंतीस सौ रुपये का, अठारह इंच का can can है इसमें। भैया के पास पाँच छः सात आठ हज़ार तक के ब्राइडल लहंगे आपको मिल जाएंगे, आप व्हाट्सएप उन्हें कर लेना। ये बाईस सौ पचास रुपये में है गर्लिश lehenga silk fabric में। अब एक और ग्रे शेड का lehenga है, ये पच्चीस सौ रुपये की रेंज में है। इसकी डिज़ाइनिंग अलग है, बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे, काफ़ी हैवी बॉर्डर है इसका, फुल हैवी सीक्वेंस। और जितने भी लहंगे मैं दिखा रही हूँ हर लहंगे में आपको चार से पाँच कलर और मिलेंगे। अब ये देखिए आप, ये कोई नहीं कह सकता अठारह सौ पचास का lehenga है। लुक्स देखो कितने ज़बरदस्त हैं। और ये मैंने आपको लास्ट टाइम भी दिखाया था, ये बिल्कुल मरमेड वाला lehenga लगता है। This is for three thousand five hundred rupees. इसका ब्लाउज़ और इसका दुपट्टा सब कुछ अच्छा है। तो ये भैया के पास थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्टिंग हो जाती है। ये भैया का कार्ड है। तो ये है सुहेल भैया, ठीक है, सदर में भी लगाते हैं और इंद्रलोक मार्केट में Thursday को। इनकी शॉप से आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर आपको एक इयरिंग वाले भैया मिलेंगे। इनका भी कलेक्शन काफ़ी अच्छा है, कोई नहीं कह सकता कि ये इयरिंग्स पटरी पर मिल सकते हैं। इनकी जो प्राइसिंग है सबकी अलग अलग है। मोस्टली इसमें डैंगलर्स हैं और जो मिनिमम कॉस्ट है वो हंड्रेड रुपीज़ और मैक्सिमम टू फिफ्टी रुपीज़ में आपको इनके पास इयरिंग्स मिल जाएंगे। चांद बाली टाइप के, कोरियन सब कुछ मिल जाएगा। और यहाँ जो रिंग्स आप देख रहे हो इनकी भी स्टार्टिंग फिफ्टी हंड्रेड रुपीज़ से हो जाती है। अट्रैक्शन तो ये है जो आप देख रहे हो डॉग्स, ये वाली जो आप देख रहे हो पर्ल वाली, काफ़ी हैवी रिंग्स हैं। इसके अलावा आपको इनके पास ये कड़े, ठीक है, गोल्ड लुक की चूड़ियाँ, सबके अलग अलग प्राइजेज़ हैं। तो आप शॉप पर विज़िट करना इनकी, Thursday को ये लगाते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी इनकी एग्जैक्ट लोकेशन। ये मीना वाली बैंगल्स हैं, मल्टी कलर में और पीछे ये सारी हैवी एडी की रिंग्स हैं, इयरिंग्स हैं, सब कुछ मिल जाएगा। तो ये वाले भैया बिल्कुल लहंगे वाले सुहेल भैया के बगल में शॉप लगाते हैं और इनके बगल में आप देखोगे तो यहाँ पर एक गली है जिसमें आप सीधा जाओगे तो डिस्पेंसरी वाली रोड आपको मिल जाएगी, ठीक है। पर अभी मैं वहाँ नहीं गई हूँ, वो मैं आपको कल के एपिसोड में दिखाऊंगी। आप आगे चलोगे तो यहाँ पर आपको ये साड़ी वाले भैया दिखेंगे। इनके पास जो मूव कलर की साड़ी है ये थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ में है। इसके बगल में है जॉर्जेट fabric पर, काफ़ी प्यारा काम है। ये थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ की साड़ी है और ये सारी फ्रेश होती हैं। इसके साथ में जो आप देख रहे हो ये विचित्रा सिल्क पर है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ की। और फाइनली रेड वाली जो आप देख रहे हो ये नेट fabric में है और इसका प्राइस है वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़। इस पर भी पूरा हैवी कटदाने का काम है। ये भैया बेसिकली नेहरू नगर दिल्ली से आते हैं, वहाँ पर इनकी परमानेंट शॉप है। और ये अभी जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो गर्लिश बेबी पिंक कलर की साड़ी, ये चिनॉन fabric पर है जिस पर पूरा कटदाने का काम है, पूरी साड़ी पर बिल्कुल प्लेन है। और इसकी प्राइसिंग भैया ने सिक्स हंड्रेड रुपीज़ बताई है। इसमें अच्छी चीज़ मुझे लगी इसका ये पैरेट कलर का ब्लाउज़, ये कंट्रास्ट में इसका ब्लाउज़ है, को मतलब पहनने के बाद वाकई बहुत अच्छा लगने वाला है। इस चीज़ के लिए भी लोगों का अपना एक अलग टेस्ट होता है। तो पीछे जितनी भी आप देख रहे हो जो भी कलर पसंद है ओपन करके आप ले सकते हो। ये भैया यहाँ पर अपनी शॉप लगाते हैं। पीछे आप देख रहे हैं ग्रीन वाली मस्जिद, इसका जो ये हाईएस्ट पिलर है ऊपर, सॉरी टॉवर है, उसके बिल्कुल कॉर्नर में ये भैया शॉप लगाते हैं। और अब मैं इसी मस्जिद के लेफ़्ट साइड में आ गई हूँ। तो इसका जो सेकंड पार्ट है वो मैं कल आपको दिखाऊंगी। यहाँ से एंटर करने पर जो शॉप्स आती हैं वो आप कल के पार्ट में देखेंगे। अभी मैं इंद्रलोक मार्केट का जो स्कूल वाले एरिया से एंट्री है वहाँ की शॉप दिखा रही हूँ, जहाँ पर बच्चों के कोट पैंट्स मिलते हैं। इनके पास आपको four to four five year से स्टार्टिंग हो जाती है up to thirteen to fifteen year. और प्राइसिंग होगी इसकी साढ़े पाँच सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये। और जिस तरीके का कवर आपको दिख रहा है इसी कवर में पैक होके मिलता है। स्कूल बिल्डिंग के पास यहाँ पर ब्लाउज़ की शॉप है। ये स्कूल बिल्डिंग का एंट्रेंस एरिया है, इसके पास ब्लाउज़ की शॉप है। काफ़ी ज़्यादा रश था इसलिए मैं एक एक करके आपको नहीं दिखा पाई। ये हमारे स्माइली अंकल हैं, काफ़ी भीड़ थी इनकी शॉप पर जब मैं गई हूँ। तो इनके पास बहुत अच्छा फुटवेयर कलेक्शन आया हुआ है गर्ल्स का। बूट बिल्कुल ऑफ सीज़न है तो इसलिए ये लोएस्ट रेंज में निकाल रहे हैं वन फिफ्टी रुपीज़ में। और मेरा कैमरा बहुत ज़्यादा शेकी हो रहा था क्योंकि इसमें मैंने अपना दूसरा फ़ोन लगाया हुआ था। मेरे एक उसकी जो स्टोरेज है फुल हो गई थी इसलिए मुझे दूसरा लगाना पड़ा, इसलिए आपको ये थोड़ा सा क्लिप शेकी लग रहा होगा। तो ये बच्चों के फुटवेयर हैं वन फिफ्टी के और साइड में जो आप बेलीज देख रहे हो ये सभी हंड्रेड रुपीज़ की हैं। मैं खुद इरिटेट हो रही हूँ, स्क्रीन इतनी ज़्यादा शेक कर रही है। Extremely sorry for inconvenience.
ये स्माइली अंकल वाले हैं, इनका ये सारा कलेक्शन है इस बार का। और इसी रोड पर आपको ये भैया मिलेंगे साड़ी वाले, जो कि मिनिमम कॉस्ट में साड़ी सेल करते हैं। इनके पास आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में साड़ी मिल जाएंगी और ये साड़ी अच्छी उसमें होती हैं, अच्छी कंडीशन में होती हैं। आप लेकिन खोल के चेक करवा के ज़रूर लेना। और भैया कभी मना नहीं करते कि मैं चेक नहीं करवाऊंगा। ये जो आप देख रहे हो भैया ओपन कर रहे हैं, तो कोई पसंद कर रहा था, उन्होंने ली है इनसे। ये देखो इसका ब्लाउज़ भी है एंड में, जॉर्जेट की, शिफॉन की, ठीक है, कॉटन की, ये सारी साड़ियाँ आपको मिल जाएंगी वन फिफ्टी रुपीज़ में। आगे वाली सेल है, पीछे इनके पास जो हैंग है डिस्प्ले में उन सब का अलग अलग प्राइस है। तो ये भैया का कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको दे रही हूँ। तो अब आपसे कल मुलाकात होगी इंद्रलोक मार्केट के पार्ट टू में। तब तक अपना ध्यान रखिए और इंतज़ार कीजिए पार्ट टू का। God bless you all.